और बस एक ही बात कहना चाहता हूं कि मैं आपके चोराण में जनम दिन पर आया हूं इसका आप बदला मुझसे चुका हैं और मेरे चोराण में जनम दिन पर आप जरूर आएं इसी तरह बदला चुकाया जा सकता है एक बात और बता दू कि मुझे वर्दान मिलावा है कि जो मेरी बात पर धंग से ताली नहीं बजाता है वो अगले जनम में घर-घर जाकर ताली बजाता है यह मुबाइल की रिकॉर्डिंग बंद कर दो आज रिकॉर्ड करके कल अपनी लुगाई को हसाओगे मेरे भरोसे ब्या करके लाए थे क्या मर्द के बच्चों तो अपने भरोसे अपनी लुगाई को हसाओ मेरे भरोसे क्या को हसाओगे अभी भी माशेजी मैं देख रहा हूँ जो पती अपनी पत्नी के साथ बैठे धैसत में बैठे धंग से हस नी पारे हसने से पहले लुगाई की तरफ देखते हैं वो हसती है तो हसत हद होगी यार देशत की जब मैं खड़ा हूँ यहाँ पर तो किस बात की चिंता आपको देखो इमत लुगाई की तरफ हसते रो क्या बिगाड लेगी तुमारा मैं तुम्हें बचा लूँगा और मेरे जाने के बाद भगवान भी तुम्हें नहीं बचा सकता समय मैं तो आपको टिपसी दे सकता हूँ देखो पतियो यह आपके लैग तो है निए आउट आप कोर्स की बात है उनके अक ही सिक्सा देना चाहते हैं बच्चे को चुप कर लो पता ही नहीं लगता कि बच्चा रो रहा है कि पती रो रहा है क्यों पती जब गुट-गुट करके रोता है तो इसी तरह से आवाज निकलते हैं हासने की बाती है मैंने कई बार अपनी सुनी है ना मुझे मालूम भी या कैसे निकलते हैं हाँ ताली में जाओ हाथ उठाए तो इसे बड़ी मुफता नहीं हो सकती जिन्दगी में आज बैतर जीना सीख जाओगे तो कल अपने आपी बैतर होता चले जाएगा एक ही व्यक्ति मुझे इतने सालों में मिला जो काम को धर्म समझता है धर्म का भी काम करता है वाँ क्या कहने है वरना लोग सिर्फ धर्म का काम करते हैं लेकिन काम का धर्म नहीं करते हैं आप दोनों काम करते हों काम को भी धर्म समझते हो धर्म का भी काम करते हैं तालिया आप लोग कमजोर बिजा रहे हैं बिल्कु अच्छे बात रहे हैं कितने भी हैं इस चुराण में साल के युवा की ताकत थोड़ी हैं इनकी तालियों के अंदर जो जो मैं सरी ओसो ने कहा था जब आप हंसते हैं तो इस्वर की प्रात्ना करते हैं और हकीकत में हसते आप तब हैं जब किसी की तकलीफ में आप रोना सीख जाते हैं अगर किसी की तकलीफ में आपको रोना नहीं आता तो आपको हसने का हक नहीं दिया किसी में लेकिन मैं अलग बात कहता हूँ ओर्षो कहते हैं जब आप हसते हैं तो इस्वर की प्रात्ना करते हैं और मैं कहता हूँ जब आप किसी को हसाते हैं तो फिर इस्वर आपके लिए प्रात्ना करता है आप किसी के आशू पहुंच दीजिए फिर किसी मंदिर, मजजद, गुर्द्वारे, गिर्जागर जाने की ज़रुत नहीं है श्वैम इस्वरी आपके लिए प्रात्ना करता रहेगा तो महासहजी आपने तो इतने लोगों के आशू पहुंचे हैं कि श्वरी आपके लिए प्रात्ना करता है हम लोग तो इस्वर पर भरोसा रखते हैं आप पर इस्वर भरोसा रखता है इस्वर पर भरोसा रखना कोई बड़ी बात नहीं है आपके पास इसके लावा कोई चारह नहीं है लेकिन इस्वर आप पर भरोसा रखता नहीं, ये बड़ी बात होती है, उसमें सो एका दुखा देश के अंदर निकलता है, मैं टिप्स देना चाहता हूँ, देखो पतियो, जब भी घर में घुसो, मुँ लटका करके घुसो, उदास हो करके घुसो, लुगाई समझ जाएगी कंट्रोल में है, हसकर गुसोगे, पचास सवाल करेगी, किसके साथ बठा था, घर में ही सूजा पड़ा रहता है, भार कैसे हसकर आया बता तो, सही, उसे लगता है, मेरे जीते जी, इसकी हसने की इमत कैसे हो गई, जो ये हसने, ये जा, मैं तो आपको टिफ्सी दूआ बस, और, मॉबाइल बंद कर दो, कोई स्टेटस थोड़ी है, एक तो इसमें फिल्मी धुम डाल देंगे, वो मरवा देंगे, कभी मॉबाइल में फिल्मी धुम मत डालो, मायसा जी एक आदमी अर्थी को कंदा दे रहा, मॉबाइल बज उठा, उसमें धुन पड़ी हुई थी, अकेले, अकेले, कहां जा रहे है, हमें साथ ले लो, जहां जा रहे है, पूरी मुर्दिनी फ्याप कर दी, इस किसमें से, मुझे दिल में एक अपनी लुगाई को बिदा करा कर ली जा रहा, मॉबाइल बज उठा, उसमें धुन पड़ी थी, दिल में बसा के प्यार का ले चले, हम आज अपनी मौत का सामान ले चले, ये जरूरी जरूरी जानकारी देनी पड़ती है, मैं तो आपको बता दू, महिलाएं बैठी हैं साथ, महिलाएं बहुत कठोर होती है, पुरुष बहुत ही कोमल होता है, आवाज से पता लगता है, वीचारे में आवाज ही न में जा रहे हो, बगल में कोई महला बैठी हो, आपको नींद आ जाए, आपका सर महला के कंदे पिटिक जाए, एक जटके में तुम्हें उठा देगी इतनी कठोर होती है, ये भी नहीं सोचती कि किसी बिचारे को नींद भीया सकती है, दूसरे पैसेंजर से आपको पिटवा सकती है, अपनी पर आजाएं तो तुम्हें जेल भीजवा देए, ये महला इतनी कठोर होती है, अब इसी सीन को उल्टा कर लो, कर लिया, महला को नींद आ जाए, उसका सर तुम्हारे कंदे पे ठिक जाए, तुम्हें अंबाडा जाना होगा, चंडी गर चले जाओगे, ले पुरूश बड़ा कोमल होता है, बाई, नेचर से कोमल होते हैं, सी दिसी बाते हैं, आप तो सब व्यापार के हुष में हो, इस देश में व्यापारी से इंटेलिजन्ट कोई नहीं होता, तो सही बतारों है, अभी दिल्ली के पास गाजियाबाद में एक ने टीन के छपर मे चाय की दुकान खोली, उपर बोर लगा है, होटल अबर आये, नीचे लिग दिया, हमारी दिल्ली में कोई भी ब्रांच नहीं है, बिगाडले अबर आये, क्या बिगाड़ेगा, एक लाइन में कई हजार करोड के होटल की ऐसी तैची फेर करके रग दी, नीचे एक लाइन और लिख दी, नकालों से सावधान, दिल्ली में कुतब रोड पर एक बोर लगा, अविताब बच्चन दस रुपे, जया भादरी पांच रुपे, अब ये गन्ने के जूस की दुकान, बड़ा गिलास और छोटा गिलास लिखने की जगे, दोनों का लागार निपता दिये, मुझे दिल्ली में एक आदमी मिला, मैंने क्या करता है, बोले तिम्बर मर्चंट, अरे मैंने तिम्बर मर्चंट काहां, बोले करनाट प्लेस में, अरे मैंने करनाट प्लेस में, काहां तिम्बर का काम, बोले, ओडियन्स निमा के सामने, मैंने यार ओडियन्स निमा के सामन जिन्दगी बदल दें तो आपकी तालिया चाहूंगा जिस काम को आप करते हो जिस काम से आपका घर चलता है जिस काम से आपका पेट पलता है जब तक आप उस काम को इजद देते रहोगे तब तक मुनाफ़ा होता रहेगा जिस दिन आप अपने काम पर बैठ कर कहने लग जाओगे आज कल इस काम में कुछ नहीं रखा उसी दिन से उसमें घाटा होना शुरू होता चला जाएगा जिस नौकरी को आप करते हो कम तंखा की भी नौकरी और कहोगे बड़िया नौकरी कर रहा हूं तो कम तंखा में भी जिन्दगी भर आपको बरकत हो सकती है और लाखों रुपे मैंने की नौकरी को कोशते रहोगे तो कभी भी जिन्दगी में बरकत नहीं होगी साहाब और तालीज बात पर चिंदे साहाब काम पर जब भी जाओ तो ऐसे जाओ जैसे मंदिर में जाते हो क्योंकि मंदिर में भागवान से कुछ मांगते ही तो हो और आपका काम आपको वो सब देता है जो आप भागवान से मांगने के लिए जाते हैं का कहने हैं काम से बड़ी पूजा कोई नहीं होती जिसका आपने पालन किया है और एक बात और कहना चाहता हूँ जिसका आपको जिन्दगी का आपको पढ़ा मैंने कुछ भी हो जाए व्यापारी की कमीज मेली रह जाए लेकिन उसका आकाउंट कभी भी मेला नहीं रहना चीए जिन्दगी था अगर व्यापारी वोई सफल होता है जो अपना आकाउंट भाई खाता साफ सुथरा रखता है जो गंदे रखते हैं उनके काम भी पता नहीं कहां के कहां पहुंच जाते हैं अच्छी बात पर अच्छी ताली बजनी चीए ताकि मसा हम लोगों का तो एक ही अपराद रहा हमने पार्टियों को वोट देना सुरू कर दिया अगर हम अच्छे व्यक्ति को वोट देना शुरू कर देते तो हरे एक पार्टी वाले अच्छे व्यक्ति को टिकर देना शुरू कर देते फिर इस मुल्क में पार्टियां चुनाव हारती मुल्क कभी भी चुनाव नहीं हारता क्योंकि जो भी जीत कर आते वो अच्छे लोग ही जीत कर आते अभी तो खेर मोधी जी बन गए हैं बदाई देता हूं ने वो हम दोनों इंटेलिजन्ट है उनके बाद मेरे बाद देश में उन्हीं का नमबर आता है बस ये मैं ज्यादा इंटेलिजन्ट हूं क्योंकि मेरे साथ लुगाई रहती है वो रोज मुझे तपाती रहती है तपाती तो मैं निखरा हुआ सोना हो गया बस और कोई बात उन्होंने भी ऐसी बात कह दी कोई पकड़ी नहीं सकता मैंने भी ऐसी बात कह दी मैंने भी अपनी लुगाई से का था तुझे प्यार करूंगा चाली साल होगे रोज भूशी भी अब करेगा ये तब तर बेस मोदी जी बुलंदियों पर तो हमने पहुंचा दिया है ठीके रहना तुमारा काम है हमारा काम नहीं है अभी तो क्या हुआ है जी मैंने साथ नौंबर को नोट बंदी से एक दिन पहले अपनी लुगाई से पुछा कुछ रुपे पढ़े हैं क्या घर में जरूरत है बोले आपकी कसम घर में जहर खाने को भी पैसे नहीं है मैंने जरूरत फिर से देख ले बोले आपकी मां की कसम घर खाने को ना अपनी खाई ना अपनी मां की खाई मेरी मां की खाई और मेरी खाई और महासे जी आठ तारीक को उसने कसम खाई जहर खाने को पैसे नहीं है आठ को नोट बंदी होगी और नो तारी को इतने रुपे निकड़िया है कि पूरे इंदुस्तान जहर खा सकता है तब पता लगा लुगाई हमेशा जूटी बोलती है पती से कभी सतनी बोलती है अभी तो मुझे राजिश मैं तो थोड़ी बहुत टिफसी दे सकता हूं जिन्दगी में क्योंकि हमारे मुल्क में सत्ता बदलती है विवस्ता नहीं बदलती चेहरे बदलते हैं चरित्र नहीं बदलता मुखोटे बदलते हैं मन नहीं बदलता हम राजा का चेहरा बदलते हैं वो अपना करेक्टर कोई भी नहीं बदलता कोई फरक नहीं परता इस देश में राजा रावण हो या राम जनता तो बिचारी सीता है रावण राजा हुआ तो बनवास से चूरी चली जाएगी और राम राजा हुआ तो अगनी परिक्सा के बाद फिर बनवासों भेज दिचाएगी और कोई फरक नहीं परता इस देश में राजा कौरव हो या पंडव जनता तो बिचारी द्रोब्दी है कौरव राजा हुए तो चीरहरन के काम आएगी और पंडव राजा हुए तो जुए में हार दी जाएगी और कोई फरक नहीं परता इस देश में राजा हिंदू हो या मुसलमा जनता तो बिचारी रहास है हिंदू राजा हुआ तो जला दी जाएगी और मुसल्मान राजा हुआ तो दफना दी जाएगी मुसल्मान राजा हुआ तो और मैं आप सबसे एक ही बात कहना चाहतू कितने भी अमीर हो जाओ कभी जिंदगी में किसी गरीब का दिल मत दुखाना और आपका आश्रवाद चाहूगा और अमीरी की अमरीका में चले जाएए सभी भारती मिलेंगे आपको सब्रे दुखी मिलेंगे कोई आखर यही नहीं कहता सेट बड़ा भूखा मुझे रोटी खिला दे पंक्ती अच्छे लगे तो आपका आश्रवाद चाहूँगा याद रख लेना अमीरी की अकड अभी तक रहती है जब तक गरीबी उसे निहारती रहती है निहार ना बंद कर दे तो हमारी अकड भी खतम हो जाती है नदी ने अकरते हुए कुवे से कहा तेरी क्या वकात है तुझे पता है कहा नदीर कहा बिचारा कुवा लेकिन कुवे का जबाब सुना अच्छा लगे कहीं कविता लगे तो आपकी तालियां चाहूँगा नदी ने अकरते हुए कुवे से कहा तेरी क्या वकात है तुझे पता है कुवा हाथ जोड़ कर बोला बहन जी भटका और ठहराओं में कुस्तो फर्क होता ही है फर्क इतना ही है कि तुम प्यासे के पास जाती है और प्यासा मेरे पास आता है तुम उपर से नीचे की ओर जाती हो इसलिए मीठे से खारी हो जाती हो मैं नीचे से उपर की ओर आता हूँ इसलिए मीठा का मीठा ही देता हो अपने लेवल से उपर उठोगे तो मीठे हो जाओगे अपने लेवल से नीचे गिरोगे तो खारे होते हुए चले जाओगे साहब और व्यापार हो या कोई भी हो साहब व्यापार में उड़ने की कोशिस नहीं करनी चीए बढ़ने की कोशिस करनी चीए और मैं एक बात बता दूँ कितने भी बढ़ लेना आप व्यापार में खूब तरक की करना आप बस एक बात देखते रहे न कि तुम्हारे पाउने जमीन तो नहीं छोड़ी है आपके पाउने जमीन नहीं छोड़ी तो बढ़ पाए अगर पाउने उड़ने की कोशिश करते तो कभी इस तरक की को आप पासिल नहीं कर पाते तब कहना चाहता हूं उचाई नहीं होती है पतं की बात अच्छी लगे तो समर्थन करना उचाई नहीं होती है पतं की उचाई होती है पेड की कि जितना बड़ा होता है उतना ही धर्ती में गड़ा होता है माया सही जी आपकी depth आपकी height है अगर आपमें depth नहीं है तो आपकी उचाई का कोई मतलब नहीं उचाई नहीं होती है पतंग की उचाई होती है पेड़ की कि जितना बड़ा होता है उतना ही धर्ती में गड़ा होता है जबकि पतंग की उचाई टिकी रहती है डोर पे जो की होती है किसी और के हाथों में जो जब चाहिए उसे उचा उठा दे जब चाहिए किसी से लड़ा दे जब चाहिए धर्ती पर गिरा दे अब तुम ही सोच लो तुम पतंग की उचाई पाना चाहते हो या पेड़ की क्योंकि पतंग की उचाई पेड़ की उचाई पाने के लिए धर्ती में गड़ना होता है और पतंग की उचाई पाने के लिए किसी के हाथ में डोर देना आपकी मजबूरी होती है साहा और समय की सीमा है इसलिए चार पंक्ति देना चाहता हूँ इस देश की राजनीती कुछ का है लेकिन हम क्या सोचे मुल्क हमारा भी है तब कहना चाहता हूँ कि आज एक बार कहें आखरी बार कहें क्या पता तुमने रहो क्या पता हमने रहें और जो ताली बच्ची अभी इस्तेमाल करना आज एक बार कहें आखरी बार कहें क्या पता तुमने रहो क्या पता हमने रहें मंदिरो मजजित की या किसी इमारत की माटी तो लगी उसमें भाई मेरे भारत की माटी तो लगी उसमें भाई मेरे भारत की लहू था हिंदू का अल्ला सर मिंदा रहा मरा मुसल्मा तो राम कब जिंदा रहा बिखरे बिखरे हैं सबी आओ एक घर में रहें क्या पता तुमने रहो